नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि Allahabad high court R O A R O की परीक्षा में टाइपिंग में नंबर किस आधार पर मिलेंगे और किस आधार पर कटेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों इस बार नोटिफिकेशन में बहुत सारी चीज़ें विस्तार पूर्वक बताई गई हैं, तो टाइपिंग के लिए भी इन्होंने एग्जाम्पल देके चीज़ों को समझाया है। पहला पॉइंट पढ़ते हैं, mark to be deducted on each mistake. अगर आपसे एक गलती होती है तो आपके कितने नंबर कटेंगे, पॉइंट वन, यानी कि टोटल 500 वर्ड आएंगे दोस्तों वहाँ पर टाइप करने के लिए, और अगर आप पूरे कर देते हैं तो आपको पूरे में से पूरे यानी कि 50 में से 50 नंबर मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर टाइपिंग क्वालिफाई नहीं है, नंबरों का महत्व है, इसलिए आप देखेंगे जब फाइनल मेरिट आएगी तो हो सकता है कि कोई अभ्यर्थी पॉइंट वन से फेल हो जाए या पॉइंट वन से ही पास हो जाए। तो इसे भी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से टाइपिंग करनी है। ऐसा नहीं है कि पूरा फोकस आप रिटन में ही रखें और टाइपिंग को भूल जाएं। अगला पॉइंट क्या है, left out word and spelling mistake will be treated as full mistake. इसका मतलब ये हुआ, या तो आप कोई पूरा वर्ड ही छोड़ देते हैं या फिर उसमें स्पेलिंग मिस्टेक कर देते हैं। इन दोनों में से कुछ भी हो, अगर इन दोनों में से कोई भी गलती आपसे हुई है तो पूरी फुल मिस्टेक मानी जाएगी और फुल मिस्टेक का पॉइंट वन नंबर कटेगा। यानी कि अगर आप उनचास नंबर लाना चाहते हैं, मान लीजिए आपको 50 में से उनचास नंबर लाने हैं, तो आप ये 10 गलतियां कर सकते हैं, ठीक है। मगर मैंने बताया कि हो सकता है कि सिलेक्शन हो उनचास पॉइंट वन वाले का, उनचास पॉइंट टू वाले का, तो आप तो अपनी तरफ से तो कोई मिस्टेक नहीं करनी है, ठीक है दोस्तों। तीसरे पॉइंट को पढ़ते हैं। तीसरा क्या है, typing of letters, words, character, symbol और anything other than the content of the passage. कई बार होता क्या है दोस्तों, हमने इतना मैटर टाइप कर रखा है एक जैसा, तो कई बार वर्ड कोई और है मगर हमने लिख दिया कुछ और, यानी कि वो कंटेंट में तो था ही नहीं, पैसेज में तो था ही नहीं, और हमने कुछ और लिख दिया। तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में भी इसे फुल मिस्टेक ही माना जाएगा और पॉइंट वन नंबर कट जाएगा। चौथा पॉइंट है, word type beyond the prescribe word limit shall be deleted और इग्नोर। अब मान लीजिए 500 वर्ड हैं, अब 500 जो कंटेंट में थे वो आपने कर दिए, मगर बियॉन्ड हो गया, क्योंकि हो सकता है कि मैटर जो है ना दोस्तों वो 600 का आ जाए, 600 वर्ड का। तो ऐसे में क्या होगा, अगर आपने लिमिट से ज़्यादा कर दिया है तो उसे या तो डिलीट कर दिया जाएगा या इग्नोर कर दिया जाएगा, उसमें ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है।
पांचवा पॉइंट है कि जो इवेल्युएट कॉपी जो होगी आपकी, तो number of the mistake made by the candidate and total mark award, यानी कि आपको टोटल मिले कितने और ये देखा जाएगा कि आपकी टोटल मिस्टेक कितनी हुई है। Mark to be deducted on each mistake में आपका जैसे कि पहला पॉइंट था जिसमें बताया गया है कि एक मिस्टेक का कितना होगा, पॉइंट वन मार्क होंगे। ठीक है दोस्तों। अच्छा, मैं आपको एक जानकारी और दे देता हूँ कि टाइपिंग की गाइडेंस के लिए हमने एक टेलीग्राम ग्रुप बना दिया है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बताया गया है कि आप उस टेलीग्राम ग्रुप को कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हों देख सकते हैं। अगला पॉइंट है सातवां, यहाँ पर पूरा फार्मूला बताया गया है और फार्मूला कुछ नहीं है, जैसे कि था कि एक गलती होगी तो पॉइंट वन नंबर कटेंगे आपके, और यदि दस गलती होंगी तो पूरा एक नंबर कटेगा। यानी कि वही है कि आपने 500 वर्ड अगर टाइप करने को थे और उसमें से आपने 10 वर्ड गलत टाइप कर दिए तो आपका एक नंबर कट जाएगा और उनचास नंबर आप ले आएंगे। ठीक है दोस्तों, अगर अभी भी आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। अच्छा, एक जानकारी मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ कि टाइपिंग पे तो हमने ग्रुप बना दिया है, क्या आप लोग चाहते हैं कि लिखित परीक्षा के लिए भी एक डेडिकेटेड बैच चलाया जाए? तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।